हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं सन शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में चर्चा की जाएगी। जी हाँ, जो ये BA second semester के जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों। जिनकी परीक्षाएं अभी होनी बाकी हैं, अभी परीक्षाएं जिनकी लिखित परीक्षा होनी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो में दोस्तों शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस के बारे में चर्चा की जाएगी। कई शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस आंसर के वीडियो जो हैं वो अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आपने उनको अभी तक नहीं देखा है तो उनको फटाफट देख लीजिए दोस्तों। चैप्टर वाइज करके वीडियोज़ अपलोड किए जा रहे हैं चैनल पर, तो कई चैप्टर के वीडियो आपको अपलोड करा दिए गए हैं चैनल पर। अगर आपने नहीं देखा है तो BA second semester की प्लेलिस्ट ओपन करके वो वीडियोज़ आप देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तों आपका जब जो चैप्टर है, आपकी पोएम जो आपको आपके कोर्स में इंक्लूड है, An Elegy written in a country churchyard. जी हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है दोस्तों। इस पोएम के जो कंपोज़र हैं वो थॉमस ग्रे साहब हैं। उन्हीं से रिलेटेड इसमें कई महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है इस वीडियो में। तो आइए वीडियो को देखते हैं। और जो भी हमारे स्टूडेंट, जो भी हमारे मित्र भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सीधे आपको मिलती रहे। तो आइए देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो इस वीडियो में इंक्लूड किए गए हैं, उनको फटाफट आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, यहाँ लिखा गया है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। जी हाँ, जाहिर सी बात है, आपको बताया भी गया कि ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का वीडियो रहेगा, जिससे आप वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन के आंसर भी आप दे सकते हैं और शॉर्ट आंसर के भी। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन है, describe the scene of the churchyard a scene by the poet. यानी कवि के द्वारा जो चर्चयार्ड का अर्थात चर्च के जो आंगन कह सकते हैं आप, चर्च के आंगन या चर्च का प्रांगण जो था, उसकी जो सीन था, उसका दृश्य जो था, उसका वर्णन किस प्रकार कवि ने मतलब किया है, कवि ने उसे कैसे देखा है, उसका वर्णन करिए। यानी जिस तरह से उसने उसको देखा था वहाँ के दृश्य के बारे में, तो इस चीज़ का वर्णन करना है। तो आंसर में आप देखते हैं कि क्या लिखा गया है। आंसर में सबसे पहले दिया गया है आपको, हाँ देखिए, the poet is sitting all alone in the churchyard. यानी जो थॉमस ग्रे साहब हैं वो बैठे हुए हैं। द पोएट इज सिटिंग यानी कवि बैठा हुआ है, ऑल एलान एकदम से अकेला, इन द चर्चयार्ड अर्थात चर्च के प्रांगण में। इट इज़ इवनिंग टाइम यानी ये शाम का समय था। एंड द एनिमल्स यानी शाम का समय है और एनिमल्स अर्थात पशु जो हैं, after grazing in the grass field यानी घास के मैदान में चरने के बाद, फॉर द होल डे यानी सारा दिन घास के मैदान में, घास के मैदान में चरने के बाद क्या होता है, आर स्लोली रिटर्निंग यानी धीरे धीरे वापस लौट रहे हैं। जी हाँ, किस तरह से वहाँ पर चर्च में बैठे हुए कवि ने ये जो आपकी एलजी लिखी गई है दोस्तों वहीं पर लिखे, यानी चर्च में बैठकर ही कवि ने, थॉमस ग्रे साहब ने ये एलजी आपकी लिखी थी। एलजी यानी शोक गीत है दोस्तों ये। तो उसका वर्णन कर रहे हैं, वहाँ की सीन का वर्णन कर रहे हैं कि क्या हुआ। पोएट अकेला बैठा हुआ है चर्च के प्रांगण में, शाम का समय हो रहा है और जानवर जो हैं यानी पशु जो हैं वो क्या है कि घास के मैदान में सारा दिन चरने के बाद रिटर्न हो रहे हैं, वापस आ रहे हैं। आगे बताता है कि the farmers are also moving slowly towards their homes after the hard work all the day, यानी सारा दिन, सारा दिन बहुत कठिन परिश्रम करने के बाद जो फार्मर्स हैं, किसान जो हैं, वो भी घर की तरफ धीरे धीरे टूवर्ड्स their homes यानी अपने घर की तरफ धीरे धीरे आ रहे हैं। आगे बताता है कभी और क्या देखता है वहाँ पर कि the dusk of the evening is now changing into the darkness of night, यानी जो शाम का समय था, इवनिंग का समय था, गोधूली का समय आप कह सकते हैं, तो वो गोधूली का समय जो था वो धीरे धीरे रात के अंधकार में बदलता जा रहा है। यानी जो गोधूली, गोधूली का समय होता है, सूर्य के अस्त होने के बाद का समय जो होता है वो धीरे धीरे फिर वहाँ से क्या होता है, रात होनी शुरू हो जाती है। तो वही कवि देख रहा है कि वो समय जो है धीरे धीरे रात के अंधेरे में बदलता जा रहा है। आगे कवि क्या देखता है कि the wind stop and there is complete solitariness, solitariness अर्थात वहाँ पर हवा जो है वो रुक चुकी है और एकदम से एकांत वातावरण हो गया है, यानी सॉलिटरीनेस अर्थात एकदम से एकांत वातावरण हो गया है। आगे कवि क्या देखता है, देखते हैं आगे। This silence is disturb by the sound, ये साइलेंस यानी जो वहाँ का शांत वातावरण था वो डिस्टर्ब होता है। किस तरह से डिस्टर्ब होता है, कैसे? बाय the sound यानी साउंड के द्वारा, आवाज़ के द्वारा। Of flight of the beetle अर्थात जो भंवरों के उड़ने की जो आवाज़ आती है तो उस आवाज़ के कारण वहाँ का जो साइलेंस है, शांत वातावरण है, यानी वहाँ की शांति भंग होती है। अथवा are the ringing of the bells in the neck of the animals, यानी जो एनिमल्स के अर्थात जानवरों के गले में, नेक में अर्थात गले में जो बेल्स बंधी हुई है, घंटियाँ बंधी हुई हैं, तो उनके बजने की आवाज़ से भी, यानी घंटियों के यानी गल जानवरों के गले में बंधी हुई घंटियों के बजने के कारण अथवा भंवरों के उड़ने की आवाज़ से वहाँ का शांत वातावरण जो है वो डिस्टर्ब होता है। Which they move in their sleep, यानी वो जो जानवर हैं जो घंटी अपने गले में बांधे रहते हैं वो क्या करते हैं, अपने सोते समय घुमाते हैं उसको, यानी हिलाते डुलाते हैं। और आगे कवि क्या देखता है, क्या बताता है, देखते हैं।
From the distance distance he hears the hooting of the owl, यानी दूर से, थोड़ी दूर से वो सुनता है। क्या सुनता है? The hooting of the owl sitting on the top of tower, यानी टावर के टॉप पर, यानी चोटी पर बैठा हुआ आउल अर्थात उल्लू की आवाज़ को वो सुनता है, उसकी हूटिंग को सुनता है। आगे और क्या देखता है वहाँ पर? The elm and yew trees are spread in the churchyard, यानी एल्म और यू के पेड़ जो हैं स्प्रीड फैले हुए हैं इन the churchyard अर्थात प्रांगण, चर्च के प्रांगण में। एंड अंडर देम और उनके नीचे the graves of the dead villagers, यानी मृत जो ग्रामीण हैं, ग्रामवासी हैं, उनकी ग्रेव अर्थात उनकी कब्रें उस पेड़ के नीचे आर विजिबल अर्थात दिखाई पड़ रही हैं। Where they are laying for ever, जहाँ पर वो हमेशा के लिए पड़े हुए हैं। अर्थात ये सारी चीज़ें कभी वहाँ चर्च में देखता है तो चर्च की सीन का वर्णन करना था आपको। आप समझ चुके कि क्या-क्या चर्च में कवि ने देखा। उसने देखा कि गायें जो थी, पशु जो पशु थे, कैटल्स थे, वो चर के अपने घर की तरफ आ रहे थे। किसान भी काम करके अपने खेतों में सारा दिन घर की तरफ लौट रहा था और वहाँ की जो हवाएं थीं एकदम शांत थीं। वहाँ की ध्वनि जो मतलब एकांत जो था वो गायों के गले में या जानवरों के गले में बंधी हुई घंटी तथा भंवरों के उड़ने के कारण डिस्टर्ब होता है। उल्लू को देखता है जो दूर से बैठा, दूर बैठा हुआ कुछ बोल रहा है, आवाज़ अपनी कर रहा है। और क्या देखता है, सबसे मुख्य चीज़ जो देखता है जिसके बारे में इस कविता में कवि ने वर्णन किया है वो क्या, जो वहाँ के विलेजर्स थे, ग्रामवासी जो थे, उनकी कब्रों को देखता है कि पेड़ के नीचे बनी हुई थी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से देखिए दोस्तों, what capacity does the poet imagine in the dead villagers, यानी मृतक जो गांववासी हैं, यानी मृत गांववासियों के किस कैपेसिटी के बारे में, कैपेसिटी अर्थात क्षमताओं के बारे में कवि कल्पना करता है, यानी उनके बारे में कौन सी कल्पना करता है कवि जो है, कवि जो है यानी जो विलेजर्स हैं, विलेजर्स के बारे में कैसी कल्पना करता है, यानी वहाँ के ग्रामवासी जो थे उनके बारे में कौन सी, उनकी कौन सी क्षमताओं के बारे में कल्पना करता है कि वो किस तरह के लोग हो सकते थे। आंसर में देखते हैं कि द पोएट थिंक्स, पोएट सोचता है, विचार करता है, that these villagers अर्थात ये ग्रामवासी जो थे, लिव्ड अननोन यानी एकदम से अज्ञात रह गए, एंड डेड डाइड अनसंग और यानी बिना लोकप्रियता के ही मर गए, अर्थात उनका कोई नाम नहीं हुआ, अज्ञात, अज्ञात रहकर ही उनकी मृत्यु हो गई। आगे बताता है though they had great capacities, यद्यप उनके पास बहुत सारी क्या थी, कैपेसिटी थी, महान क्षमताएं थी, एंड could do commendable works, और वो बहुत ही सराहनीय कार्य कर सकते थे टू अचीव पॉपुलरिटी, यानी पॉपुलरिटी पाने के लिए, अचीव करने के लिए, यानी लोकप्रियता पाने के लिए वो बहुत सारे काम कर सकते थे, उनके पास क्षमताएँ थीं, फिर भी उन लोगों की कोई लोकप्रियता नहीं हुई, कोई उनको जान नहीं पाया, उसी में गांव में ही एकांत रूप से रह गए और उनका कोई नाम नहीं हुआ। आगे बताता है he ask the people of the city, वो पूछता है कि the people of the city यानी जो शहर के लोग हैं, not to be proud of their power of wealth, यानी शहर के लोगों से वो कहता है कि उन्हें अपने धन पर घमंड नहीं करना चाहिए, because nothing can save man from death, क्योंकि व्यक्ति को कोई भी चीज़ मृत्यु से नहीं बचा सकता, यानी हर व्यक्ति को एक ना एक दिन मरना है, तो इसलिए वो शहर के लोगों से कहता है कि उन्हें अपने धन, अपने पावर, अपनी शक्ति पर घमंड नहीं करना चाहिए। आगे बताता है कवि कि मैनी ऑफ these villagers, यानी ग्रामवासियों के बारे में बताता है कि इनमें से बहुत सारे विलेजर जो थे, ग्रामवासी जो थे, were change with heavenly inspiration, यानी ईश्वरीय प्रेरणा के द्वारा वो बदल गए थे, यानी उनको ईश्वरीय प्रेरणा ने चेंज कर दिया था। आगे बताता है कि some of them would have, यानी उनमें से कुछ, wielded the sceptre of sovereignty, यानी विभिन्न प्रकार की महत्वाकांक्षाएं या गुण उनके अंदर विद्यमान थे, इन his hands, यानी उन महत्वाकांक्षाओं को यानी बहुत अपने हाथों में ले लिया था, यानी बहुत से विलेजर्सों ने बहुत सारी महत्वाकांक्षाओं को, बहुत सारे कार्यों को अपने हाथ में ले लिया था। Or would have played upon the lyre with such a masterly skill, अथवा और क्या किया होगा उन्होंने, वो सोचता है कि और क्या किया होगा कि प्लेड अपान the liar यानी वीणा को बजाया होगा, with such a masterly skill यानी इतने अच्छे ढंग से, इतने अच्छे कुशलता से ब-, उसको बजाया होगा, that he would have melted, कि जिसने मेल्ट कर दिया होगा अर्थात द्रवित हो गया होगा, पिघल गया होगा, the hearts of all with joy, यानी प्रत्येक व्यक्ति का दिल जो है, प्रत्येक व्यक्ति का हृदय जो है आनंद से पिघल गया होगा। यानी इस तरह से कुछ गांववासियों ने वीणा बजाया होगा। यानी ये सारी कल्पना जो है गांववासियों के बारे में कवि करता है कि किस तरह के वो रहे होंगे या क्या-क्या किए होंगे। आगे बताता है कवि कि और क्या किए होंगे वो लोग। सम हम्बल मैन यानी कुछ विनम्र लोग जो थे वो क्या किए होंगे, वुड have fearlessly यानी बहुत ही निर्भीकता से, resisted the tyranny of his landlord यानी अपने लैंडलॉर्ड अर्थात जमींदार का जो अत्याचार था, ट्राइन टायरेनी जो उनका था, अत्याचार जो था, रेसिस्टेंस अर्थात उसका विरोध किया होगा फियरलेसली यानी बड़ी निर्भीकता से, विथ करेज एंड डिटर्मिनेशन यानी साहस और दृढ़ता के साथ। यानी आगे बताता है कि हो सकता है कि कुछ विलेजर्स ने, कुछ ग्रामवासियों ने बड़े ही साहस और निर्भीकता के साथ, बड़े ही दृढ़ता के साथ निर्भीक होकर अपने जमींदार के अत्याचारों का विरोध किया होगा। आगे कभी बताता है there might have been someone who was a great, यहाँ से देखते हैं there might have been someone यानी कोई ऐसा भी रहा होगा who was as great at a statesman as Cromwell, यानी क्रॉमवेल की तरह एक राजनेता रहा होगा, यानी इतना महान रहा होगा। हो सकता है कि उनमें से कुछ ऐसे भी रहे होंगे जो क्रॉमवेल की तरह एक राजनेता रहा होगा, बट वुड हैव, परंतु would have remained fortunately innocent of the guilt of the blood of his countryman, यानी ब्लड ऑफ his countryman यानी अपने देशवासियों के खून से निर्दोष यानी इनोसेंट रहा होगा, of the guilt of the यानी अपने देशवासियों के खून के अपराध से वो निर्दोष रहा होगा सौभाग्य से। यानी कहने का मतलब कि कुछ लोग ऐसे भी रहे होंगे जो क्रॉमवेल की तरह राजनेता रहे होंगे, परंतु वे अपने देशवासियों के खून के अपराध से बरी रहे होंगे या उसके लिए सौभाग्य से वो निर्दोष रहे होंगे। आगे कभी बताता है but in spite of all these great capacities, लेकिन इन सारी क्षमताओं के होने के बावजूद भी they could not become anything, वो कुछ हो नहीं पाए, यानी कुछ बन नहीं पाते हैं, यानी इन सारी क्षमताओं के होने के बावजूद भी वो कुछ बन नहीं पाए होंगे। Because क्योंकि दे रिमेंड अनएजुकेटेड, क्योंकि वो क्या थे, अशिक्षित थे, यानी इतनी सारी क्षमताओं के होने के बावजूद वो कुछ बन नहीं पाए क्योंकि वो क्या थे, अनएजुकेटेड थे, अशिक्षित थे। ऑल their life यानी अपने सारा जीवन वो अशिक्षित ही रह गए। अस दे वर एक्सट्रीमली पुअर, क्योंकि वो क्या थे, बहुत ज़्यादा गरीब थे, यानी बहुत ज़्यादा गरीब होने के कारण वे अपने सारे जीवन अशिक्षित ही रह गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है how does the poet eulogise the poor villagers, यानी गरीब ग्रामवासियों को, पुअर विलेजर्स जो हैं, गरीब ग्रामवासी जो हैं, उनके बारे में वो क्या उनकी विशेषताएं बताता है या आप कह सकते हैं उनकी कैसे स्तुति करता है। यूलोगाइज अर्थात उनकी कैसे स्तुति करता है या उनके बारे में क्या गाता है, ये चीज़ आपको बताना है। तो आंसर में दोस्तों देखते हैं क्या लिखा गया है।
The poet has greatly praised, यानी कवि जो है बहुत ज़्यादा प्रशंसा करता है these poor villagers, यानी इन ग्रामीण, यानी जो गरीब ग्रामीण हैं उनकी बहुत ज़्यादा प्रशंसा करता है। एंड टेल्स that, और बताता है कि they are much greater even than the people of the city, यानी शहर के लोगों से वो बहुत ज़्यादा महान रहे होंगे। ऐसा बताता है कि वे लोग शहर के लोगों से ज़्यादा महान हैं, यानी ग्रामवासियों को बताता है, उनकी प्रशंसा करते हुए बताता है कि ग्राम, ग्रामीण लोग जो थे, ये गरीब ग्रामीण जो थे, ये शहर के लोगों से महान रहे होंगे, अच्छे रहे थे। आगे कहता है कवि, देयर एम्बिशंस, यानी उनकी महत्वाकांक्षाएं जो थीं, वर क्वाइट सिंपल, यानी एकदम से साधारण ही थीं, व्हिच दे गेंड इजीली, जिसको बड़ी ही आसानी से प्राप्त कर लेते थे, एंड फॉर देम, और उसके लिए they never committed any crime, यानी उन्हें कोई क्राइम भी नहीं करना पड़ता था, कोई अपराध भी नहीं करना पड़ता था। यानी कवि बताता है कि उनकी महत्वाकांक्षाएं एकदम सरल थीं, जिसको बड़े ही आसानी से बिना कोई अपराध किए प्राप्त कर लेते थे। आगे कवि कहता है they never felt any shame, उन्हें कोई शर्मिंदगी भी नहीं महसूस करनी पड़ती थी, for any of their act, अपने किसी भी कार्य से, एंड their life, और अपने जीवन से। आ, आगे बताता है एंड their life, और उनका जीवन, वाज एज पीसफुल, यानी बहुत इस तरह से शांत था, as the silent cool valley, जिस तरह से ठंडी घाटी होती है, एकदम शांत ठंडी घाटी होती है, ठीक उसी तरह से उनका जीवन भी एकदम से शांत था। आगे कवि बताता है they were always away from the mad chase of their ambitions, यानी वो एकदम से दूर, वो हमेशा एकदम से दूर रहते थे, ऑलवेज अर्थात सदैव वो अवे रहते, दूर रहते थे, फ्रॉम the mad chase यानी एकदम पागल, पागलों की तरह पीछा करना, ऑफ their ambitions यानी अपनी महत्वाकांक्षाओं का, यानी जिस तरह के लोग, जिस तरह लोग अपनी महत्वाकांक्षा के पीछे एकदम पागलों की तरह रहते हैं, तो इस तरह इस सब चीज़ों से बहुत दूर थे। Which we find in the life of the city, यानी जिसको हम पाते हैं, यानी शहर के जीवन में जो चीज़ें हम पाते हैं, यानी शहर के लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी महत्वाकांक्षा के पीछे एकदम पागलों की तरह पड़ते रहते, पड़े रहते हैं। तो इन सारी चीज़ों से वो मुक्त थे। ही कंपेयर्स, आगे कवि बताता है, ही कंपेयर्स अर्थात वो तुलना करता है किस चीज़ की, ही कंपेयर्स वो तुलना करता है। आगे देखते हैं दोस्तों, ही कंपेयर्स देम, वो उनकी तुलना करता है टू the GeM, GeM अर्थात मणियों से, हिडन इन the depth, जो छुपी हुई हैं गहराई में, डेप्थ ऑफ the ocean अर्थात महासागर की गहराइयों में छिपी हुई हैं, are a sweet beautiful flower, अथवा एक बहुत ही सुंदर फ्लावर से, फूल से उनकी तुलना करता है ग्रामवासियों की, which blossom जो खिलता है in the loneliness of the forest, यानी जंगल में एकांत में खिलता है, एंड then fades और तब मुरझा जाता है, अवे इन the evening यानी शाम तक। अर्थात वे ग्रामीणों की या जो पुअर विलेजर्स थे, ग्रामवासी थे, उनकी तुलना कभी किस प्रकार से करता है, समुद्र की गहराई में छुपे हुए, महासागर की गहराई में छुपे हुए मोतियों से करता है और एक ऐसे सुंदर फूल से करता है कि जो जंगल में अकेला खिलता है और फिर बाद में शाम तक क्या होता है, मुरझा जाता है। And there is nobody to enjoy it, और कोई इसका आनंद नहीं लेता है। तो इस तरह से ग्रामीण ग्रामीणों की, ग्रामवासियों की प्रशंसा करता है कवि। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन है what does the poet say about himself, यानी अपने बारे में कवि क्या कहता है, अपने बारे में कवि क्या कहता है, क्वेश्चन पूछ रहा है। आंसर देखिए दोस्तों कि अपने बारे में कवि क्या बताता है इस पोएम में। तो देखते हैं, singing about the poor villagers, यानी ग्रामवासियों के बारे में, गरीब ग्रामीणों के बारे में गाते हुए द पोएट बिकम्स ऑटोबायोग्राफिकल, यानी कवि क्या हो जाता है, आत्मकथात्मक हो जाता है। जी हाँ, ऑटोबायोग्राफिकल का मतलब आत्मकथात्मक हो जाता है। एंड टॉक्स अबाउट, और बातें करता है, अबाउट हिमसेल्फ यानी अपने बारे में, in the later part of the elegy, अर्थात एलगी के बाद के भाग में वो अपने बारे में बात करता है। और क्या करता है आगे देखते हैं दोस्तों। ही इमेजिन्स, वो कल्पना करता है, that the day, अर्थात उस दिन की कल्पना करता है, किस दिन की, कि that the day will come, कि ऐसा दिन आएगा, when like the villagers, की इन ग्रामवासियों की तरह, he will also leave the world, कि वो भी संसार को छोड़ देगा। यानी वो अपने मन में कल्पना करता है इस बात की, और इस कविता में लास्ट के भाग में, एलजी के लास्ट भाग में वो इस बात को बताता है कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि इन ग्रामवासियों की तरह वो भी इस संसार को छोड़ देगा। And some of his relatives, और उसके कुछ रिलेटिव, कुछ रिश्तेदार, would come to the village, यानी गांव में आएंगे, टू नो अबाउट देम, यानी उसके बारे में जानने के लिए। यानी कवि इस बात की कल्पना करता है कि जिस तरह ये गाँव गांव वाले ग्रामीण लोग जो थे वो उन्हीं की तरह वो भी एक दिन इस संसार से चला जाएगा और कुछ उसके रिश्तेदार गांव में पता लगाने के लिए आएंगे उसके बारे में। आगे कवि बताता है कि the villagers Will tell that the poet was often seen moving lonely in the forest, यानी ग्रामवासी जो होंगे, विलेजर्स जो होंगे, will tell ये बताएंगे दैट यानी कि the poet जो था, कवि जो था, वाज ऑफ्टन सीन मूविंग, अक्सर देखा जाता था, मूविंग लोनली यानी एकाकी घूमते हुए या अकेले घूमते हुए, इन the forest जंगल में, अंडर the trees अर्थात पेड़ के नीचे, जंगल में पेड़ के नीचे हुए एकाकी, पेड़ के नीचे एकाकी घूमते हुए कवि को अक्सर देखा जाता था। Sometimes he will talk to himself, आगे ग्रामीण क्या बताएंगे रिश्तेदारों को कि कभी-कभी वो अपने आप से बातें करता था, लाइक अ लोनली एक एकाकी एंड डिजेक्टेड पर्सन यानी दुखी व्यक्ति की तरह, यानी एक एकाकी और दुखी व्यक्ति की तरह वो कभी-कभी अपने आप से भी बात करता था। और sometimes he would smile on himself, और कभी-कभी वो अपने आप पे मुस्कुराता भी था। Lay down, down under the tree, और पेड़ के नीचे लेटा रहता था। Or drink water from the river flowing nearby, या पास में बहते हुए नदी के पानी में वो पानी भी पीता था। तो ये सारी बातें वो कभी क्या करता है, इमेजिन करता है अपने बारे में कि ये सारी बातें होंगी, गांव वाले रिश्तेदारों को ये सारी बात बताएंगे। आगे कभी कहता है कि बट वन डे, लेकिन एक दिन, he was not seen at his favourite place. आगे ग्रामवासी क्या बताएंगे कि लेकिन एक दिन उसे अपने जो उसका पसंद, पसंदीदा स्थान था, फेवरेट प्लेस था, उस पर उसे नहीं देखा गया। He was not seen यानी वहाँ पर वो दिखा नहीं, उसे नहीं देखा गया। फिर क्या हुआ कि the third day, और तीसरे दिन क्या हुआ, his dead body, उसका जो मृत शरीर था वो आज सीन देखा गया, बीइंग कैरिड ले जाते हुए टूवर्ड्स the church yard, अर्थात चर्च के प्रांगण की तरफ उसको ले जाते हुए चर्च की तरफ देखा गया। यानी ये सारी बातें ग्रामवासी उसको रिलेटिव, उसके रिलेटिव्स को बताएंगे, कवि के रिलेटिव्स को बताएंगे, ये बातें वो सोचता है और इस पोएम के लास्ट में लिखता है। आगे बताता है thus death seems to have overpowered, और क्या चीज़ बताएंगे वो लोग कि मि-, शायद मृत्यु भी, इस प्रकार मृत्यु भी यानी मृत्यु ने उसके ऊपर विजय पा ली है या उसको परास्त कर चुकी है। Him also like the rustic forefathers, यानी इन ग्रामीण जो पूर्वज थे उसके, उस, उन्हों की, उन्हीं लोगों की तरह मृत्यु ने उसको भी दबोच लिया है, यानी मृत्यु से वो भी, मृत्यु ने उसको अपना लिया है, या आप कह सकते हैं कि परास्त कर दिया है। अर्थात जिस तरह से ये ग्रामवासी अपने कब्रों में पड़े हुए हैं यहाँ पर, इसी तरह एक दिन वो भी यहीं पर होगा और वो ग्रामीण उसके रिश्तेदारों को बताएंगे कि मृत्यु ने इसे भी परास्त कर दिया है। तो ये सारी बातें दोस्तों कवि अपने बारे में बताता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कौन सा क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, देखिए summarise the epitaph attach to the elegy, यानी जो एपिटेफ अर्थात उपाख्यान इस एलजी में अटैच किया गया है, यानी पोएम आप पढ़ेंगे तो लास्ट में आपको एक एपिटेफ मिलता है, तो उसी के बारे में क्वेश्चन कह रहा है कि उसकी क्या करिए, समराइज करिए उसको, उसकी व्याख्या करिए, उसको सारांशित करिए, उसका सारांश लिखिए, बताइए कि क्या चीज़ें उसमें हैं, क्या चीज़ कवि ने, थॉमस ग्रे साहब ने इसमें बताया है। आंसर में देखते हैं दोस्तों, Gray has written his own epitaph, epitaph अर्थात कवि ने जो अपना एपिटेफ लिखा है, उपाख्यान लिखा है, at the end of the elegy अर्थात एलजी के अंत में, इस शोक गीत के अंत में जो उन्होंने लिखा है एपिटेफ, वो क्या है, which reveals that his melancholy, जो उजागर करता है इस बात का, इस बात को प्रदर्शित करता है कि his melancholy mood, यानी उनके, उनका जो उदासी भरा हुआ मूड था, यानी दुखित मूड था, मनोदशा जो उनकी थी, हैज़ फुल्ली ओवर पावर्ड, यानी पूरी तरह से उससे उसने ग्रसित कर लिया था, फुल्ली ओवर पावर्ड हिम, यानी उस पर विजय प्राप्त कर ली थी। यानी इस एपिटेफ में ये बताया गया है, जो कविता के अंत में, एलजी के अंत में, लास्ट में कवि ने लिखा है, उसमें ये चीज़ बताया गया है, उससे ये प्रदर्शित होता है कि जो उसकी दुखित मनोदशा थी, यानी दुख से भरी हुई, उसका जो दुख से भरा हुआ मूड था, उसने क्या किया है, उसको परास्त कर दिया, पूरी तरह उसको परास्त कर दिया है, अर्थात हावी हो गई उसके ऊपर। आगे देखते हैं, here he says, यहाँ वो बताता है that the poet, कि कवि जो है, lies in the lap of the mother earth in his grave, यानी मदर अर्थ यानी अर्थात मातृभूमि या जो पृथ्वी माँ कह सकते हैं, यानी धरती माँ के गोद में, lap of the mother lap, earth अर्थात धरती माँ के गोद में वो पड़ा हुआ है, लाइज अर्थात पड़ा होता है, इन his grave यानी अपने कब्र में। यानी आगे कवि अपने बारे में ही सारी बातें इस एपिटेफ में बताता है कि एक दिन क्या होगा कि कवि जो है अपनी धरती माँ की गोद में कब्र में पड़ा होगा। आगे बताता है, he was never a fortunate favourite of his fortune, अर्थात वो अपने भाग्य का कभी भी फेवरेट नहीं रहा, कभी भी पसंदीदा नहीं रहा। Nor did he get any fame, और ना ही उसे कोई प्रसिद्धि प्राप्त हुई। आगे कवि बताता है, he was poor, वो गरीब था, एंड हम्बल और विनम्र, यानी वो गरीब था और विनम्र था। But knowledge always blessed him, लेकिन ज्ञान ने उसको हमेशा आशीर्वाद प्रदान किया था, अर्थात उसे ज्ञान था, ज्ञान उसे हमेशा प्राप्त मिला, यानी वो गरीब रहा, विनम्र रहा, फिर भी वो ज्ञानी रहा। आगे कवि बताता है, he had had a sincere soul, यानी वो उसके पास एक ईमानदार आत्मा थी, बहुत ही विनम्र आत्मा थी, एंड हैड लव और प्रेम था, एंड सिंपैथी और सहानुभूति थी, फॉर एवरीबडी यानी प्रत्येक व्यक्ति के प्रति। अर्थात कवि के पास यानी एक विनम्र आत्मा रहेगी, यानी बहुत ही विनम्र हृदय का था और सभी के प्रति उसके लिए प्रेम और सहानुभूति थी उसके पास। आगे बताता है God was his affectionate father, यानी ईश्वर उसका सर्वप्रिय यानी पिता रहेगा, पिता पिता था, अर्थात वो ईश्वर को अपना पिता मानता था, ये बात बताता है, अर्थात ईश्वर उसका प्रिय पिता होगा। His merits made him hopeful, उसकी मेरिट्स जो उसके गुण थे उसको बनाते हैं, आशावान बनाते हैं। Of getting the mercy of God, यानी ईश्वर की दया पाने के लिए उसे आशावान बनाते हैं, अर्थात जो उसके अंदर गुण था उस गुण के कारण वो सोचता है, ये आशा रखता है कि ईश्वर उसके ऊपर कभी दया करेगा। And he is looking for the day, और उस दिन की तलाश करता है, किस दिन की? The day of judgement, यानी न्याय के दिन की तलाश करता रहता है। When would be face to face with God his father, कि जब वो अपने पिता भगवान से आमने सामने मुखातिब होगा तो इस दिन की वो प्रतीक्षा किया करता है। तो यही बातें दोस्तों एपिटैफ में बताई गई हैं, यानी लास्ट में जो इस एलजी के एपिटैफ में है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको ज़रूर आप लोग रट लीजिएगा। ये आ सकता है एपिटेफ के बारे में लिखने के लिए आता है, चूँकि ये एलजी से हटकर है और उसमें इंक्लूड है एलजी में। तो यही बातें दोस्तों इस एपिटेफ का सारांश है, इसमें यही बातें उसने बताई है, कवि ने अपने बारे में इसमें बताया है। तो ये वीडियो में दोस्तों ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो, तो दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, और शेयर और कमेंट कर सकते हैं आप अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को, रिश्तेदार को आप वीडियो शेयर करके बता सकते हैं कि जानकारी इससे प्राप्त कर सकते हैं, वो अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।